सो ही गाइस कभी कभी आपके घर में सब्ज़ी ख़त्म हो जाए या आपका सब्ज़ी खाने का मन ना हो तो आप सभी के लिए है ये वाली रेसिपी। तो यहाँ पर करना क्या है, आपको चार चम्मच लेना है बेसन। ये देख लीजिए, खाने वाली चम्मच मैंने चार भर के बेसन की ले ली है। अब लेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और साथ में ले रहे हैं हम धनिया पाउडर तकरीबन एक चम्मच और यहाँ पर ली है आधी चम्मच मैंने अजवाइन। अब हमें लेना है तकरीबन एक से डेढ़ चम्मच ऑयल। तो यहाँ पर जो ऑयल है मैं रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। तो रिफाइंड ऑयल हमने लिया है तकरीबन डेढ़ चम्मच, खाने वाला डेढ़ चम्मच, और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब थोड़ा थोड़ा पानी लेके इसका एक टाइट सा डो बना लेंगे। ध्यान रखिएगा, ये डो जैसे हमारी रोटी बनाने वाला आटा होता है ना, वैसे वाला ही डो हमें लगाना है। देखिए, हाथों से इसे अच्छे से स्मूथ कर लेंगे, अच्छे से रगड़ रगड़ के इसे स्मूथ कर लेना है। इसमें एक भी गांठें नहीं होनी चाहिए। ये देखिए, डो हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर मेरे पास सेवैयाँ बनाने वाली एक मशीन है, इस पे चारों तरफ़ मैंने लगा लिया है घी और जितना भी ये डो था मैंने सारा इसमें भर दिया है। अब भरने के बाद हम इसे इस तरह से गोल गोल घुमाएँगे तो हमारी जो नूडल्स टाइप से ये सेवैयाँ निकल आएगी। देख रहे हैं ना आप, इसी तरह से आपको इन्हें निकाल लेना है। और ये देखिए, एकदम से हमने जैसा रोटी का आटा था वैसे वाला ही आटा लगा के रखा हुआ था और उसी आटे से हमने इसी तरह से ये सेवैयाँ बना ली है। तो अब हमें करना क्या है, अब हमें एक पैन लेना है और पैन में तकरीबन यहाँ पर मैं ले रही हूँ डेढ़ चम्मच के आसपास शुद्ध देसी घी। अब घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है, इसमें तकरीबन एक चम्मच हम जीरा डालेंगे। अब ये देखिए, जो जीरा है हमारा भुनना शुरू हो गया है। इसी समय पर हम डाल देंगे हींग। तकरीबन यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो पिंच हींग और हींग से अच्छी सी खुशबू आएगी हमारी सब्जी में। तो हमारा जीरा और हींग तकरीबन पक गए हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं, देखिए आप देख रहे हैं ना, फाइनली चॉप की हुई हमने प्याज डाल दी है। एक मीडियम आकार की प्याज है और तकरीबन दो हरी मिर्च हमने ली है। तो जब भी आपके घर में सब्जियाँ ना हो, इस तरह से ये वाली सब्जी बना के खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये देखिए, इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम पका लेंगे। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक इसी तरह से पका लेंगे। देख रहे हैं ना आप, इसी तरह से आपको ये प्याज पका के तैयार करनी है। अब प्याज का कलर आप देख रहे हैं एकदम से चेंज हो गया है, कितना अच्छा कलर आया है हमारी प्याज में। अब हम इसमें डाल देंगे एक टमाटर की प्योरे। तो यहाँ पर एक टमाटर को मैंने अच्छे से पीस लिया था मिक्सी में और उसी को ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, जो प्याज है हमारी इसी तरह से रखनी है, आपको ज़्यादा नहीं पकानी है। अब यहाँ पर डाल रहे हैं हम कुछ मसाले। तो मसाले डालते समय ये ध्यान रखिएगा कि जो हमने सेवैयाँ बनाई है उनमें भी हमने मसाले डाले थे। तो मसाले यहाँ पर हम ध्यान से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। तो एक चम्मच यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर ले रही हूँ, आधा चम्मच मैं ले रही हूँ लाल मिर्च और ये कुटी हुई लाल मिर्च है, नमक ले रही हूँ स्वाद अनुसार और यहाँ पर डाल रहे हैं हम थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि कलर अच्छा आएगा। और ये देखिए हम यहाँ पर डालेंगे धनिया पाउडर। सो गाइज़ यहाँ पर जब मैंने धनिया डाला तो उसकी क्लिप पता नहीं कहाँ गायब हो गई, तो आप भी एक चम्मच धनिया डाल लीजिएगा। तो सभी मसालों को अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तकरीबन एक से दो मिनट तक इसी तरह से इन मसालों को पकने देंगे। इससे होगा क्या कि जो मसाले हैं उनका कच्चापन निकल जाएगा। आप इस सब्जी को घी में नहीं बनाकर तेल में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे घी में बनाया है, आप इसमें तेल भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम डालेंगे तकरीबन एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला डालकर सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए बहुत अच्छे से हमारे जो मसाले हैं उनकी खुशबू आनी शुरू हो गई है। भीनी भीनी सी खुशबू जो है मसालों की आ रही है कि ये मसाला हमारा अब पक चुका है। अब पके हुए मसाले में हम डाल देंगे तकरीबन दो गिलास पानी। अब ये देखिए जो ग्रेवी है इसकी आप गाढ़ी भी रख सकते हैं और आप इसकी ग्रेवी को पतला भी रख सकते हैं। अब ये देखिए एक उबाल आने देंगे हमारी सब्जी में। हमने यहाँ पर तकरीबन दो गिलास पानी डाला है। एक उबाल जब हमारी सब्जी में आ जाएगा, अच्छे से जब हमारी सब्जी उबलने लग जाएगी, ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे सब्जी में उबाल आना चाहिए, तब हमने जितने भी नूडल्स बना के रखे थे, सेवइयाँ बना के रखी हुई थी, उबलते हुए पानी में डाल देंगे। ये देखिए उबलते हुए पानी में ही डालना है। अगर आप ठंडे पानी में डाल देंगे तो ये जितनी भी आपने सेवइयाँ बनाई है सारी की सारी घुल जाएगी। अब हमारी सब्जी तकरीबन बनकर तैयार हो गई है। इसे पकते हुए दो मिनट हो चुके थे और अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। तो गाइज़ जब तक आपकी सेवइयाँ, ये जो नूडल्स हैं ये पक रहे हैं, तब तक आप इन्हें छेड़िए नहीं और दो मिनट के बाद इसे अच्छे से देख लीजिएगा। सब्जी आपकी बनकर तैयार है। पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।